हेलो बच्चों, तो नीट 2022 की तरह नीट 2023 के लिए Gyan baba सीरीज में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर हरिओम गंगवार। मैंने बेटा एमबीबीएस किया 2010 बैच केजीएमयू लखनऊ से, और अब मैं मेंटोर कर रहा हूं उन बच्चों को जो नीट के लिए प्रिपेयर करते हैं, जो डॉक्टर बनना चाहते हैं। तो इन बच्चों के लिए जो अभी नीट में चाहते हैं कि प्रॉपर तरीके से रिवाइज कर पाएं, और ऐसे कुछ टॉपिक हैं जो NCERT में अलग-अलग जगह पर दिए गए, मैं समराइज करके एक साथ आपको देने वाला हूं। तो Gyan baba सीरीज की 1000 वीडियोस हम पहले भी अपलोड कर चुके हैं इसी चैनल पर। अब आज से हम इसकी शुरुआत कर रहे हैं और इस बार एक नया कॉन्सेप्ट कि NCERT में जो पॉइंट, जो वर्ड अलग-अलग जगहों पर दिए गए जिनको लेके बहुत कंफ्यूजन होता है, वो सारे पॉइंट हम एक साथ कवर करने वाले हैं। तो छोटी सी वीडियो में सारे टॉपिक हम कवर करेंगे यहां पर बच्चों। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे all canals of NCERT biology. NCERT biology में कितनी तरह की कैनाल्स आपको दी गई, क्या इस बारे में कोई आइडिया है आपको? इस वीडियो को देखने के बाद आपको आश्चर्य होगा कि इतनी तरह की कैनाल NCERT बायो में दी गई हैं, और साथ ही साथ NCERT में टोटल 47 पेजेस पर इन कैनाल्स का जिक्र किया गया। 47 पेज NCERT में ऐसे हैं जहां पर कैनाल वर्ड का जिक्र किया गया है। तो कितनी डिफरेंट टाइप की कैनाल है, इसको जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। जितना ज्यादा आप लाइक करेंगे, जितना ज्यादा आप शेयर करेंगे, मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा कि मैं आपके लिए बढ़िया से बढ़िया कंटेंट बनाऊं और आपका जो काम है उसे आसान कर दूं। जिस काम को करने में आपको कई घंटे या कई दिन लग सकते हैं, वो कुछ मिनट में आपका काम पूरा हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहली जो कैनाल NCERT में दी गई, that is the water canal system. अब ये वाटर कैनाल सिस्टम जो होता है बेटा, इसे वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी कहा जाता है, also named as water transport system. Water transport system. और ये जो वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम है बेटा, ये कहां पर मिलेगा? ये आपको मिलेगा स्पॉन्जेस में, यानी पोरीफेरा फाइलम की अगर बात करें तो इनमें वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम या वाटर कैनाल सिस्टम प्रेजेंट होता है। एक सवाल आपका तैयार हो गया। दूसरे सवाल पे चलते हैं। दूसरी कैनाल है एलिमेंट्री कैनाल, और आप सभी जानते हैं बच्चों की जो एलिमेंट्री कैनाल है इसको आहार नाल कहा जाता है। एलिमेंट्री कैनाल हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम का एक पार्ट है। इसी एलिमेंट्री कैनाल के अंदर फूड का डाइजेशन होता है। तो एलिमेंट्री कैनाल अगर आप कॉकरोच पढ़ते हैं, फ्रॉग पढ़ते हैं, ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ते हैं, सभी के अंदर आपको एलिमेंट्री कैनाल मिलती है। और एलिमेंट्री कैनाल के अंदर होता है फूड डाइजेशन, यानी यहां पर खाना पचता है। तो डाइजेशन नाम का पूरा चैप्टर ही हमारे पास है।
फिर आते एनल कैनाल। ये जो बेटा एनल कैनाल है, ये हमारे एलिमेंट्री कैनाल का एक पार्ट है, जो एनस होती है। एनस एक ओपनिंग है जिससे जो फिसीज यानी जो टट्टी होती है बॉडी के बाहर निकलती है, जिसको गोल्ड कहते हैं हम लोग। नॉर्मली पढ़ाते समय इसके गोल्ड टर्म यूज करता हूं कि भाई गोल्ड खाया, इधर से आलू खाया, उधर से गोल्ड निकल गया, तो गोल्ड टर्म मैं यूज करता हूं उसके लिए। तो एनल कैनाल एनस की ओपनिंग को कहते हैं। एनल, एनस की जो कैनाल होती है उससे हम एनल कैनाल के नाम से जानते हैं। तो दिस इज द कैनाल और cavity of the anus. Anus opening है जिससे गोल्ड बाहर आता है बॉडी से, और उस एनस की कैविटी या कैनाल को हम लोग क्या कहते हैं, एनल कैनाल। अब आते हैं चौथी कैनाल जो कि है न्यूरल कैनाल। ये कहां पर पाई जाती है बेटा? जो न्यूरल कैनाल है इसका फॉर्मेशन वर्टिब्रल कॉलम की वर्टिब्री करती है। वर्टिब्री के अंदर से कैनाल पास होती है जिसे न्यूरल कैनाल कहा जाता है। ये वर्टिब्रल कॉलम क्या है? ये रीढ़ को कहते हैं। हमारी जो रीढ़ होती है उसे हम वर्टिब्रल कॉलम कहते हैं, और उसके अंदर न्यूरल कैनाल है। तो न्यूरल कैनाल कहां से पास हो रही है बेटा? वर्टिब्रल कॉलम से, मतलब हमारी रीढ़ से पास होती है। और ये जो न्यूरल कैनाल है इसके अंदर स्पाइनल कॉर्ड है। न्यूरल कैनाल किसके अंदर है? वर्टिब्रल कॉलम के, और इस कैनाल के अंदर, इस नहर के अंदर कौन है? स्पाइनल कॉर्ड इसके अंदर सुरक्षित रहता है। पांचवी कैनाल देखिए, सेरेब्रल एक्विडक्ट, ये भी एक कैनाल ही है। और ये जो सेरेब्रल एक्विडक्ट है, जब आप पढ़ते हैं NCERT का chapter number 21 neural control and coordination, तो हमें पता चलता है दिस कैनाल पासेज थ्रू, कहां से पास होती है बेटा ये? This canal passes through the mid brain, ये हमारे मिड ब्रेन से पास होती है। तो सेरेब्रल एक्वेडक्ट एक कैनाल है जो मिड ब्रेन से पास होती है। ये सब अलग-अलग चैप्टर में आपको दिए गए हैं, जो मैं एक साथ समराइज करके पूरे NCERT के 38 चैप्टर्स में जहां-जहां कैनाल का जिक्र है इस वीडियो में आपको मिलेंगे एक साथ। अगला है एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल या एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटस। ये कैनाल कहां पाई जाती है? ये कैनाल पाई जाती है हमारे एक्सटर्नल ईयर में। हमारा जो ईयर है, हमारा जो कान है, इसके तीन पार्ट हैं, external ear, middle ear, inner ear. तो एक्सटर्नल ईयर जो होता है बेटा, इसमें ये पिन्ना है, उसके बाद एक छेद होता है और छेद के अंदर वो माचिस की तीली लेते हैं, उस पर रुई लगाते हैं और उसके बाद कान में डाल के और साफ करके अंदर जो भी गंदगी होती है उसको बाहर निकालते हैं। तो कान का जो हिस्सा आपने वो तीली डाल के साफ किया ना, ईयरबड डाल के, कान का जो हिस्सा आप साफ करते हैं, that is called external auditory canal.
Next is semi circular canal. Semi circular canal, ये बेटा तीन कैनाल होती है हमारे एक ईयर के अंदर, और ये कहां मिलेंगी? ये मिलेंगी इनर ईयर में। ये इनर ईयर के अंदर पाई जाती है। हमारे एक इनर ईयर में तीन सेमी सर्कुलर कैनाल, तो दोनों में मिला के छह सेमी सर्कुलर कैनाल आपके पास हैं। और ये सेमी सर्कुलर कैनाल क्या करती हैं? बैलेंस बनाती हैं। जब हम चलते हैं, दौड़ते हैं, तो हमारी बॉडी का बैलेंस बनाने का काम सेमी सर्कुलर कैनाल के द्वारा किया जाता है। तो इनका रोल आता है बैलेंसिंग के केस में। नेक्स्ट इज सर्वाइकल कैनाल। ये कहां मिलती है सर? सर्वाइकल कैनाल जो होती है बेटा, ये पाई जाती है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। एक पार्ट आप पढ़ते हैं सर्विक्स, तो सर्विक्स की जो कैनाल उसे कहते हैं cervical canal. This is canal और कैविटी ऑफ सर्विक्स, सर्विक्स। और ये सर्विक्स क्या है? सर्विक्स वेजाइना और यूट्रस के बीच का पार्ट है। वेजाइना और यूट्रस के बीच के पार्ट को सर्विक्स कहते हैं और सर्विक्स की कैनाल को सर्वाइकल कैनाल कहते हैं। NCERT क्लास 12 में तीसरे चैप्टर ह्यूमन रिप्रोडक्शन में यह बात NCERT ने बताई है। And next is the birth canal. Birth canal वो कैनाल है जिसके थ्रू बच्चा जन्म लेता है, यानी डिलीवरी के समय बच्चा जहां से बाहर निकलता है उसी को बर्थ कैनाल कहते हैं। बर्थ कैनाल में कौन-कौन आएगा? सर्वाइकल कैनाल जो अभी अभी आपको बताई है, सर्वाइकल कैनाल ये वाली जो अभी बताई है, प्लस वेजाइना। सर्वाइकल कैनाल और वेजाइना को मिला के बर्थ कैनाल का नाम दिया जाता है। तो NCERT में बेटा ये 9 कैनाल्स आपको दी गई हैं 47 डिफरेंट पेजेस पर। तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। अगर आपने वीडियो को लाइक किया, चैनल को सब्सक्राइब किया, तो मुझे भी इससे मोटिवेशन मिलेगा कि मैं आपके लिए और अच्छी वीडियोस बनाऊं। और साथ ही साथ NCERT में ऐसे पॉइंट जहां पर आप ध्यान नहीं देते, गलत करते हैं, आप खुद से अगर इस कंटेंट को तैयार करें तो इसमें कई सारे घंटे लग सकते हैं, कई सारे दिन लग सकते हैं और पूरी NCERT आपको पलटनी पड़ेगी। तो ये पूरी NCERT मैंने एक एक पेज को देख के बहुत सारी चीजें तैयार की हैं, अब डे बाय डे आपके सामने आती रहेंगी। लेकिन आप सबके लिए चैलेंज है, अगली वीडियो तभी मैं पब्लिश करूंगा जब इस वीडियो पर कम से कम 1000 लाइक होंगे, उसके बाद ही नेक्स्ट वीडियो पब्लिश होगी। तो आप सबके लिए चैलेंज है, अपने फ्रेंड्स को फॉरवर्ड कर, करिए, सबको बताइए कि भैया Gyan baba फिर से आ चुके हैं और उनकी सीरीज शुरू हो चुकी है। 1001 नंबर की ये सीरीज है आज, और इसमें मैंने सारी कैनाल्स आपको बता दी। आपके दिमाग में अगर कोई क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में पूछिएगा कि सर बाबा जी मुझे इस टॉपिक पे वीडियो बना के बता दीजिए कि NCERT में कहां कहां पर ऐसी चीजें दी हैं। बहुत सारी चीजें NCERT में ऐसी दी जहां पर कंफ्यूजन होता है, जैसे एपरेटस। अब गोल्जी एपरेटस भी है, स्टोमेटल एपरेटस भी है, एग एपरेटस भी है, फिलीफॉर्म एपरेटस भी है, जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस भी है, वेस्टिबुलर एपरेटस भी है। अब इतने सारे एपरेटस दिए गए, कैसे आप याद कर पाओगे? खुद आप कलेक्ट ही नहीं कर पाते हो। तो ऐसे अगर आपके दिमाग में कोई आइडिया है जरूर कमेंट सेक्शन बताइएगा, उस पर बेहतरीन वीडियो मैं आपको बना के दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक हज़ार लाइक का टारगेट पूरा करने के बाद। बाय बाय बच्चों।